जैपुर में प्रदेश के युवा और निडर नेता से निजीबस ओपरेटरों ने मुलाकात कर अपनी समश्याओं को लेका विशीश मांगी की हैं बस ओपरेटरों ने एक स्वर में कहा कि वे नीता के स्वच प्रशासन और कल्यान कर योजनाओं के प्रती उनके संकल्ब से प्रेरित है और उन्हें उम्मीद है कि उनकी समश्याओं का समाधान जल्द ही होगा और क्या कुछ निजीबस ओपरेटरों की मांग है ये जानने के लिए जनता दर्बार पहुंच रहा इनके बीच और इनसे की खास बादशित राज़ानी जैपूर के शहीद इस मारक पर हम इस समय खड़े हैं हमारे साथ में बस अपरेटर एस्सेशन के कुछ लोग यहां पर मौजूद है अपनी विभी नमागों को लेकर आज धरना रहत के दोरह हमारे बस ऑपरेटरों के साथ आए दिन अन्याय अत्याचार किये जा रहें ना जाया चालान बनाए जा रहें न जाय जो डिढक निकाली जारी और 2014 से आस तक कई यूह टेक्स बढ़ गया कई बार इसलब बढ़ गया कई बह Kubी ब теперь तोल टेक्स बढ़ गया लेकिन स पुरे राजस्तान के बिन बिन जिलों से मुक्खे मुक्खे पदादीकारी आज या उपस्तित हुए है और अगर सरकार ने भी भी नहीं सुनी तो हम पूरे राजस्तान में हमारी प्राइवेट बसे जो 30 जार चलती है उनका चक्का जाम करके अनिश्चीत काल धरना देंगे में जाती हुई सरकार थी कुछ पांट साथ मांगों पर हमारी मंजूरी किये और उनको लागू किया लेकिन हम जो उससे संतुष्ट नहीं थे हमारे बस के उपर एक बस के उपर लगबग हमारे दस आजमी काम करते हैं उनके पूरे परिवार ने उस सरकार के खिलाब बोटि अपरेटर एसोशेशन राजस्तान के बैनर तले आज धरना प्रदर्शन यहां पर जारी हुई उनका साफ तर्प कर गड़े हैं पिछली सरकार के समय भी इनोंने अपनी मांगों को सरकार के पटल पर पहुंचाय था लेकिन क्योंकि उस सरकार ने इनकी मांगों को नहीं मान इसलिए उस सरकार के खिराफ वोट करके ये भाजपा की सरकार इनोंने बनाई है और अपनी बनाई हुई सरकार के साथ में मिलकर ये राजस्तान को चलाना चाहते हैं लेकिन कुछ एकाद मांगे हैं जो शायद अभी तक इनकी पूरी नहीं हुई है और उन्हीं मांगों को करने के लिए सांकेतिक धरना एक दिन का ये लोग यहां पर दे रहें उनका कहना है कि बजनलाल सरकार जिसको हमने भी वोट दिया है उस सरकार से हमारी यही आशा और आकांचा है कि हमारी मांगों को हमारी नयचित मांगों को माना जाएगा